इंदोर पुलिस ने एक ऐसे गिरों का परदाफाश किया है जो तंत्र मंत्रों जादू टोना के नाम पर लोगों को रुपए दोगुना कराने के नाम पर जहसा देते ही और ठगी की वारदात को अंजाम देकर लाखों रुपए लेते ही एसे ही मामले में आठ लाख रुपए की ठगी की वारदात को अंजाम देने वाले गिरों के चार सदस्य को पुलिस ते अपनी गिरफ्त मिलिया ही दरसल मामला बार्ण गंगा थाना चेतर का है जहां ग्राम जाक्या में रहने वाली फर्यादी किरन कोर ने पुलिस को शिकायत दर्ज कराई थी कि कुछ दिन पहले उसकी मुलाकात तांतरिक जाकिर खान से हुई थी जहां दीपक बंजारा अमित टाल उसके अन्य साथियों ने तंत्र मंत्रों जादू टोना कर रुपई को दोगुना कराने को लेकर जहासा दिया वो महिला से आठ लाक रुपई की ठगी की वारदात को अंजाम दिया शिकायत पर पुलिस ने नागदा से तांतरिक जाकिर खान मंसुरी सहित अन्य तीन आरुपई को अपनी गिरफ्त मी दिया ही पकड़े गए चार होई आरुपई से पुलिस अब ठगी किये गए रुपई का हिसाब किताब ले रही है इंदोर में इंटीरे डिजाइनर करूना शर्मा आत्मत्या मामले में आखिरकार पुलिस की जाच पूरी होने के बाद चार आरुपई के खिलब आत्मत्या के लिए प्रिरित करने की धाराओ में प्रकरन दर्ज कर लिया ही वहीं पुली सब आरूपय की तलास में जुटी है। पेसों के लिए प्रतारित करने को लेकर करुणा शर्मा पिछले एक साल से परेशान थी जहां बीसी और फंडर रुपय को लेकर कई दिनों तक शहर छोड़ कर चटीस गड़ रह रही थी। लास में जुटी है। लास में जुटी प्रूस्थ एक लिक बातार रहाँ में जुटी को से अचाओ कर टाव़ रहाँ रहाँ को लेकर को लेकर रहाँ करुटी है। झाल